हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel government exams preparation with Arup Giri. तो देखिए दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं उस नोटिस के बारे में दोस्तों, जिस जो ऑफिशियल ना होने के बावजूद भी उसे एज अ ऑफिशियल यहाँ पर बताया जा रहा है दोस्तों। ठीक है, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि ये नोटिस क्या है और किससे रिलेटेड है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, ये जो नोटिस है ये SSC GD के रिगार्डिंग नोटिस है दोस्तों। यानी कि जो भी भाई बहन हमारे SSC GD के मेरिट लिस्ट या फिर जो रीमेडिकल की डेट का वेट करे दोस्तों, उनके लिए ये बहुत ही बड़ी नोटिस है। अब ये जो नोटिस है दोस्तों, ये यूट्यूब पर एज अ फेक नोटिस और कहीं-कहीं तो ये एज अ ऑफिशियल नोटिस या फिर बोल सकते हो रियल नोटिस के तौर पर ये दर्शाया जा रहा है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में देखते हैं कि एक्चुअली ये जो नोटिस जो जारी किया गया है, क्या ये सच में रियल है या फिर फेक है, या फिर किस लिए जो है, किस मंतव्य से इस नोटिस को जारी किया जा सकता है। तो हम लोग इस चीज़ को बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर पढ़कर देख लो बढ़िया से, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है central reserve police forces recruitment SSB constable GD 2018 nodal force. तो यहाँ पर जो है ये साफ साफ दिखा हुआ है, राइट साइड में यहाँ पे लिखा हुआ है फैक्स अर्जेंट, यानी कि ये एज अ फैक्स नोटिस है दोस्तों, यानी कि इसको सीआरपीएफ ने SSC को फैक्स के तौर पर यहां पर ट्रांसफर करवाया है, ठीक है। अब एक चीज हम लोग यहां पर देखते हैं, यहां पर देखिए नेक्स्ट जो लिखा हुआ मैसेज में यहां पर लिखा हुआ है कि from directorate general CRPF east block number seven level four sector one RK Puram new Delhi one one zero zero double six ministry of home affairs. ठीक है दोस्तों, ये जो है यहाँ पर एड्रेस लिखा हुआ है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे आगे। यहाँ पर नेक्स्ट जो लिखा हुआ है टू, ठीक है, टू कॉमा, ठीक है, एक चीज यहाँ पे फॉर्मेट को देखिएगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा फॉर्मेट के ऊपर, ठीक है, टू, ठीक है, उसका the chairman comma SSC comma CGO complex comma Lodhi road comma new Delhi, ठीक है। पहला चीज ये फॉर्मेट आप लोग बहुत अच्छे से देखो दोस्तों कि ऐसा फॉर्मेट में कहां पर आप लोग को किसी भी ऑफिशियल नोटिस में आज तक आप लोगों ने कहां देखा ऐसा फॉर्मेट। चलिए एक पल के लिए हम लोग मान लेते हैं कि ये फॉर्मेट होता है, ठीक है, इस चीज को हम लोग बहुत अच्छे से डिस्कस करते हैं। सेकंड वन यहां पर लिखा हुआ है कि CRPF announces to publish final merit list of constable GD 2018 fit candidate shortly with the updated vacancies. ठीक है दोस्तों, अब यहां पर देखिए इस नोटिस के अनुसार मैं आप लोग बताना चाहता हूं कि यहां पर इस नोटिस के अनुसार यह कहा जा रहा है कि सीआरपीएफ ने SSC को कुछ इस प्रकार से कहा है, इस प्रकार से अपना जो है ऑर्डर दिया है कि हम लोग जो है फिट कैंडिडेट्स का लिस्ट जो है वो जारी करना चाहते हैं। यानी कि उनका कहना है कि जितने भी कैंडिडेट्स जो है वो मेडिकली जो फिट हो चुके हैं उनका merit list, final merit list out करने वाले हैं, ठीक है, और जो री मेडिकल वाले कैंडिडेट्स हैं उनका मेरिट लिस्ट बाद में आएगा दोस्तों। पहला चीज कि SSC ने अपने ऑफिशियल नोटिस में, नोटिफिकेशन में ये हमेशा से ये इस चीज़ को पॉइंट आउट किया है, इस चीज़ को हमेशा से बताया है कि जो भी मेडिकल वाले कैंडिडेट होंगे, यानी मेडिकली जो फिट कैंडिडेट्स होंगे, और इसके अलावा जो रीमेडिकल से रिलेटेड जो कैंडिडेट्स होंगे, जो फाइनली रीमेडिकल में जाने के बाद जो कैंडिडेट्स जो फिट हो जाएंगे फाइनली रिजल्ट के लिए दोस्तों, उन दोनों का रिजल्ट यानी कि मेडिकल वाले कैंडिडेट्स और जो रीमेडिकल वाले कैंडिडेट्स हैं उन दोनों का रिजल्ट जो है फाइनल रिजल्ट यानी कि FINAL MERIT LIST वो हमेशा मर्ज करके एक साथ आएगा दोस्तों फाइनल रिजल्ट के लिए दोस्तों, ठीक है। तो इस चीज को देखिए और यहां पर इन्होंने साफ साफ यहां पर कहा है कि जो फिट वाले कैंडिडेट हैं उनका रिजल्ट पहले आएगा, यानी कि उनका मेरिट लिस्ट जो है वो पहले आएगा और रीमेडिकल वाले कैंडिडेट्स का जो मेरिट लिस्ट है वो बाद में आएगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है ऐसा कोई प्रोसेस होने वाला नहीं है दोस्तों, ठीक है। चलिए एक पल के लिए हम मान लेते हैं ऐसा प्रोसेस हो सकता है, क्योंकि देखिए ये जो कंडीशन है ये एक बार हो चुका है दोस्तों। शायद 2011 में जो कांस्टेबल जीडी का जो रिक्रूटमेंट हुआ था दोस्तों, उस समय ये प्रोसेस शायद ऐसा ही सेम प्रोसेस हुआ था, ठीक है। और कुछ कुछ एग्जामिनेशन से शायद आरपीएफ के एग्जामिनेशन में भी ऐसा कुछ प्रोसेस को अपनाया गया था दोस्तों। मुझे ख्याल नहीं है कि किस साल ये अपनाया गया था, बट अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। लेकिन आरपीएफ के भी प्रोसेस में ऐसा जो सिस्टम है, आरपीएफ के एग्जाम में भी ऐसा जो प्रोसेस है ये अपनाया गया था एक बार, ठीक है। तो अब इस चीज के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं कि देखिए जो आपकी सीआरपीएफ की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर ऐसी नोटिस आपको कहीं भी नहीं मिलेगी दोस्तों। आप लोग सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करो, ठीक है, आप लोग सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करो, वहां पर जाकर देखो ये नोटिस इस फैक्ट्स के बारे में किसी भी तरह का डिटेल इंफॉर्मेशन कहीं भी नहीं है दोस्तों, ठीक है। सेकंड पॉइंट, SSC ने अभी तक इसके रिगार्डिंग कोई भी ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं किया है कि हाँ सीआरपीएफ ने हमें ऐसा ऑर्डर किया है या फिर सीआरपीएफ ने हमें ऐसा फैक्स भेजा है जिसके रिगार्डिंग हम लोग मेडिकली फिट वाले कैंडिडेट्स का जो मेरिट लिस्ट है वो पहले निकालेंगे और रीमेडिकल वाले का बाद में निकालेंगे। ऐसा कोई भी ऑफिशियल नोटिस SSC ने भी अभी तक जारी नहीं किया है। तो ये जाहिर सी बात है, यहां पर ये हंड्रेड परसेंट ये प्रूफ करता है कि ये जो नोटिस है ऑफिशियली एकदम फेक है दोस्तों, ठीक है, ये ऑफिशियली फेक है। और दूसरी चीज इस पॉइंट को मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि ये देखिए फॉर्मेट जो है दोस्तों, आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, जो टू के बाद जो जिस तरह का फॉर्मेट यहाँ पर लिखा हो गया, to the chairman the comma SSC comma CGO complex comma Lodhi road comma New Delhi, ये जो फॉर्मेट है लिखने का, एक नोटिस लिखने का जो फॉर्मेट होता है ये टोटली रॉन्ग है दोस्तों, ये टोटली रॉन्ग फॉर्मेट है। चलिए हम लोग, मैंने कहा कि आप लोग चलो एक पल के लिए मान भी लो ये सही है, अगर फॉर्मेट भी सही है, बट ये जो नोटिस है दोस्तों ये हंड्रेड परसेंट रॉन्ग है, क्योंकि SSC ने पहले ही मेंशन कर दिया है कि जो रिजल्ट आएगा, जो FINAL MERIT LIST आएगा, उसमें रीमेडिकल वाले कैंडिडेट जो उसमें फिट होंगे और जो पहले से मेडिकली फिट हो चुके कैंडिडेट्स है, सबका एक साथ फाइनल रिजल्ट आएगा, सबका एक साथ ही ज्वाइनिंग आएगा दोस्तों। तो घबराने वाली बात नहीं है, ये जो है एकदम हंड्रेड परसेंट फेक न्यूज है, ठीक है। और आपको यूट्यूब में ऐसे काफी मिलेंगे जो इनका विरोध भी कर रहे हैं, ठीक है, जो इनका विरोध करे वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट है भाई, आप लोग बिल्कुल सही हो, ये हंड्रेड परसेंट फेक न्यूज़ है, ठीक है, क्योंकि इसके बारे में सीआरपीएफ ना ही सीआरपीएफ ने ना ही अपने ऑफिशियल वेबसाइट में कोई इन्फॉर्मेशन दिया है और ना ही SSC ने भी इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन अपने ऑफिशियली वेबसाइट पर कुछ दिया है, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज प्रूफ होता है ये फेक नोटिस है। और जिस भी बंदे ने इस नोटिस को बनाया भाई, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं भाई, ऐसा भद्दा मजाक कृपया हमारे कैंडिडेट्स के साथ ना करें, क्योंकि देखिए क्योंकि ये जाहिर सी बात है उनके मानसिकता के साथ खिलवाड़ हो सकता है, क्योंकि ऐसा ना करें, क्योंकि वो काफ़ी दिनों से फ्रस्ट्रेट है, क्योंकि उनका रिमेडिकल का डेट जो है वो अभी तक नहीं आया है और बहुत सारे कैंडिडेट्स जो मेडिकली फिट हो चुके हैं उनको ये तकलीफें हो रही है कि उनके अभी तक आपकी जो मेडिकल की जो डेट है, माफ़ कीजिएगा, जो FINAL MERIT LIST है वो अभी तक नहीं आया दोस्तों। तो कृपया जिन्होंने भी ऐसा मजाक किया प्लीज़ ऐसा मजाक ना करें, ठीक है। ऐसे भद्दे मजाक बिल्कुल भी ना करें। इससे क्या होता है कि किसी का भी जो फोकस होता है अपने स्टडीज़ के ऊपर, किसी का भी जो फोकस होता है अपने लक्ष्य के ऊपर, वो बिल्कुल हार्म होता है दोस्तों, उसमें बिल्कुल नुकसान पहुंचता है। तो कृपया ऐसा मजाक ना करें। और मेरी स्टूडेंट से भी जो जेडी से जुड़े हुए कैंडिडेट्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि don't focus in such kind of notifications, ठीक है, सच काइंड ऑफ नोटिसेस, ठीक है। बट क्लियर करना हमारा फर्ज है, इसलिए मैंने आज वीडियो अपलोड किया ताकि आप लोग के जो डाउट है वो क्लियर हो जाए, क्योंकि आप लोग देख रहे हो यूट्यूब पे ये काफ़ी वायरल हो चुका है ये नोटिस कि ये ऑफिशियल फेक नोटिस है, ठीक है, क्योंकि ना ही इसको ऑफिशियली कहीं रिलीज किया गया है, ना ही सीआरपीएफ ने रिलीज किया, ना ही SSC ने रिलीज किया है, ये हंड्रेड परसेंट फेक नोटिस है दोस्तों, ठीक है। उम्मीद है आप लोग को ये चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो ताकि आपके डाउट को मैं क्लियर कर सकूं। उम्मीद है दोस्तों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, शबा खैर and take care, and remember this that this is a hundred percent fake notice, क्योंकि जब तक कोई ऑफिशियल नोटिस ना आए कृपया बिलीव ना करें दोस्तों, ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।